ओ दूर के मुसाफिर, हमको भी साथ ले ले रे, हमको भी साथ ले ले, हम रह गए अकेले। 11 दिसंबर 1922 को पेशावर, पाकिस्तान, जो कि तब के ब्रिटिश भारत में था, में जन्मे मोहम्मद यूसुफ खान को अपने पिता के साथ, जो कि फलों का कारोबार करते थे, पेशावर से बंबई आना पड़ा। वो तब बंबई था और आज की डेट में मुंबई है। पिता के व्यवसाय में हाथ बटाते हुए यूसुफ खान ने कभी सोचा भी नहीं था कि उतार चढ़ाव भरी उनकी जिंदगी में एक दिन ऐसा भी आएगा जो उनके जीवन की दिशा बदल कर रख देगा और उन्हें यूसुफ खान से दिलीप कुमार बना देगा। दिलीप कुमार ने अपनी आत्मकथा the substance and the shadow में लिखा है कि एक दिन दादर जाने के लिए चर्च गेट स्टेशन पर वो लोकल ट्रेन का इंतजार कर रहे थे। तभी उनके परिचित साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर मसानी उन्हें मिले, जो देविका रानी से मिलने बॉम्बे टॉकीज के दफ्तर जा रहे थे। डॉक्टर मसानी ने उन्हें अपने साथ चलने को कहा। कहने लगे, चलो तुम्हें देविका रानी से मिलवाता हूँ, शायद तुम्हें वहां कोई काम मिल जाए। उस समय उन्हें क्या मालूम था कि उनकी किस्मत बदलने वाली है। बॉम्बे टॉकीज उस दौर की सबसे कामयाब फिल्म प्रोडक्शन हाउस थी। उसकी मालिक देविका रानी उस दौर की दिग्गज और मशहूर अभिनेत्री होने के साथ-साथ अत्याधुनिक और दूरदर्शी महिला थी। डॉक्टर मसानी ने देविका रानी से यूसुफ खान का परिचय करवाया। बातचीत के दौरान देविका रानी को यूसुफ खान में भविष्य के सुपरस्टार की झलक महसूस हो रही थी। देविका रानी ने यूसुफ खान को 1250 रुपए के मेहनताने के तौर पर बॉम्बे टॉकीज में काम करने का ऑफर दिया और नए नाम दिलीप कुमार का सुझाव भी दिया। उन्नीस के दौर में 1250 रुपए काफी होते थे। दिलीप कुमार को ये सालाना ऑफर लगा, लेकिन देविका रानी ने उनसे कहा कि यह उनकी महीने की तनख्वाह है। बॉम्बे टॉकीज की अगली फिल्म में ही देविका रानी ने यूसुफ खान को नए स्क्रीन नेम दिलीप कुमार के साथ हीरो के तौर पर लॉन्च किया। 1944 में आई यह फिल्म थी ज्वार भाटा। दिलीप कुमार की डेब्यू यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कोई कमाल नहीं दिखा सकी और असफल रही। फिल्म समीक्षकों द्वारा फिल्म की और दिलीप कुमार की काफी आलोचना की गई, लेकिन देविका रानी को पूरा यकीन था कि दिलीप कुमार एक बेहतरीन अभिनेता बन सकते हैं और हुआ भी वही। उन्नीस सौ सैंतालीस में आई फिल्म जुगनू की सफलता ने दिलीप कुमार को इंडस्ट्री में एक स्थापित नेता बनने की नींव रख दी। दिलीप कुमार ने उसके बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनके बेहतरीन अभिनय से सजी अंदाज, जोगन, बाबुल, दीदार, तराना, दाग, आन, उड़न खटोला, इन, इंसानियत, देवदास, नया दौर, यहूदी, मधुमती, पैगाम, मुगले आजम, कोहिनूर, लीडर, राम और श्याम, शक्ति, आजाद, गोपी, क्रांति, विधाता, दुनिया, कर्मा, सौदागर जैसी एक से एक बढ़कर फिल्मों की फहरिस्त काफी लंबी है। ट्रेजेडी किंग के नाम से मशहूर दिलीप कुमार ने फिल्मों में सभी प्रकार के दमदार रोल निभाकर साबित कर दिया कि वे अपने दौर के सबसे ज्यादा प्रभावशाली अभिनेता थे। उनके अभिनय कौशल और संवाद अदायगी का हर कोई कायल था। उनको मिले अनगिनत पुरस्कारों और सम्मानों से इस बात का अंदाजा लग जाता है कि हिंदी सिने जगत में उनका अभिनय कौशल और योगदान कितना सराहनीय एवं अतुलनीय है। उन्नीस सौ तिरासी में उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड मिला था सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए। उन्नीस सौ अड़सठ में शक्ति फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला। उन्नीस सौ पैंसठ में भी राम और श्याम फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला। लीडर में मिला सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार। इसके अलावा कोहिनूर, नया दौर, देवदास, आजाद, इन सभी में उन्हें सर्वश्रेष्ठ का फिल्म फेयर अभिनेता वाला अवार्ड मिला। इस प्रकार कुल 19 बार फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित हुए दिलीप कुमार। उन्नीस सौ बासठ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला गंगा जमुना फिल्म के लिए। सगीना महतो के लिए भी उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला। भारत सरकार द्वारा उन्हें पद्म भूषण मिला उन्नीस सौ इक्यानवे में। Filmfare life time achievement award उन्नीस सौ चौरानवे में मिला। दादा साहब फाल्के पुरस्कार उन्नीस सौ पंचानवे में, निशा, निशान इम्तियाज उन्नीस सौ अट्ठानवे में मिला, जो कि पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड उन्हें मिला बॉम्बे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल द्वारा 2001 में। Outstanding achievement in Indian cinema 2004 में मिला। Apsara award outstanding contribution to Indian cinema उन्हें मिला 2004 में। 2009 में मिला लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। 2015 में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण पुरस्कार मिला और इसके अलावा 2017 में living legend life time award Punjab association द्वारा उन्हें मिला। तो इस प्रकार अलग-अलग संस्थाओं और एसोसिएशनों द्वारा उन्हें पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दिलीप कुमार के बारे में ये कहना है कि वे दुनिया से विदा ले चुके हैं, अब हमारे बीच नहीं है, लेकिन अपने बेहतरीन, दमदार, शानदार और अविस्मरणीय अभिनय से हमारी स्मृतियों में हमेशा रहेंगे। आज पुण्यतिथि के अवसर पर उनके प्रशंसकों, चाहने वालों और तमाम सीने प्रेमियों की ओर से हम उन्हें सादर अभिवादन करते हैं। हमारे चैनल की ओर से उन्हें और हमारी टीम की ओर से शत शत नमन है।
जाते जाते उनके विषय में दो पंक्तियां कहना चाहूंगी कि हजारों साल नरगिसी अपने बेनूरी पर रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो इसी के साथ चलती हूँ, लूंगी अनुमति। अगली बार फिर से मिलूंगी बॉलीवुड की कोई अन्य दिलचस्प खबर या किस्सा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।